एक तरफ जहां एक हफ़ता पहले ही देश में राम नवमी शुभायात्रा के दोरान जगा जगा पर दंगे हुए, बिहार के बिहार शरीफ और सासाराम में इस्तिथी काफी बिगड़ गई, वहीं दूसरी तरफ प्रदेश के एक मात्र मुस्लिम बहुल जिला किशन गंज में मुस्लिम समुदाय के एक व्यक्ति ने हनुमान जन मुदसफ के खास मौके पर हनुमान मंदर निर्मान के लिए अपनी केमती जमीन दान कर गंगा जमुनी तहजीब की मिसाल पेश की है दरसल किशन गंज के रुईधासा इस्थित बाजपई कॉलोनी के जमिदार मर्हूम जुलकर नैन एहमद ने हनुमान मंदर निर्मान के लिए ग्रामीडों की मांग पर अपनी केमती जमीन दान में देने की इच्छा जाहिर की थी हाला कि कोरोना काल में उनकी म्रत्यू हो गई उनकी म्रत्यू के बाद ग्रामीडों ने उनके पुत्र से मंदर निर्मान के लिए जमीन दान करने का प्रस्ताव रखा तो उनके दोनों पुत्र फैस और फजल एहमद ने अपने पिता के वादे पर खरे उतरते हुए छे अप्रेल को हनुमान जन मोत्सफ के खास मौके पर देड़ कठा जमीन दान में दी मंदर निर्मान के लिए जमीन मिलने पर इस्थानी लोगों ने खुशी जाहिर की और मंदर निर्मान से पूर्व धोजा रोहन कर पूजा आशना की यह जुलकर नैन थे मास्टर थे यहां के और यह जमीन विक्री उनी के द्वारा हुआ है जो यह नगर बसा है बाजपई कोलोनी तो उनकी भी इक्षा थी कि आप लोग अगर जाहिर करें कि यहां एक मंदिर बनाना है तो हम दान देने के लिए तैयार है तो इत्तफाक से उनका तो देहान थो चुका उसके बाद हम लोग यहां के बाजपई कोलोनी के जो निवासी है हम लोग इक्षा किये कि चलके उनके बच्चों से कहा जाए तो तुरा तु लोग राजी हो गए हमारे अब्बा का ही एक्षाथा आप लोग बनाई है और यही जमीन जो है हमारे पीछे उन्होंने दिया जो आज उसका सिलनास हुआ और बजरंग बली के नाम से जमीन मिला है कि यह बजरंग बली का मंदिर बनेगा कितना जमीन है लगभाग एक डेड़ कठा के अंदर है अब मंदिर निर्मा के कार चल रहा है हाँ और भी आगे चलेगा आज तो धजा रोहन हुआ है आज हनुमान जैनती के उपलक्ष में आज सुभारंब किया गया है और आगे इसका काम चलेगा यह जमीन जो थी इसको प हमसे प्रसनली हमसे मित्रता था तो उन्होंने क्या मिश्राबवाब अगर बनाएंगे यहां तो मैं आपको वादा करता हूं कि मैं हन्वान मंदिर बनाने के लिए आपको जगर दूँगा कायद को अहनवान जी से प्रेम है तो बहुत दूरों से प्रेवे था आप मावर जी के सीख शीत शाथी करणा काल में उनकी द्यांत हो गई द्यांत हो जाने के बाद हमने अपना छुटा सा घर बनाए यहां उसके बाद यहां जितने भी थे मिश्रा जी जब तक आपने का से लगे से बात करते हैं तो बात करने बाद उनों नहीं कहा कि नहीं पिता जी हमरा भी बोले थे जो अंकल के आवे तो उनको मंदिर बनाने के लिए जगह तुम डोनेट कर देना किता जी तो नहीं रहे मैं सहस्त तयार हूं मुझे कोई इत्तिनम करें देखो कोई भावन अगर हो तो इसा नहीं कोई मेरे देखो कभी नहीं है और अपने पिता जी के बचन पर एकदम खरे उत्रे और हमार मंदिर की आज सिलाना से रखा गया समों के दुआरा इतने भी यहां कोनली के बासी है सभी आए सब को खुशी है अब मंदिर का निर्मान धीरे धीरे हो जा कि उनके पिता नहीं इंतकाल से पूर्व मंदिर निर्मान के लिए जमीन दान में देने का उनसे जिक्र किया था और उन्होंने अपने पिता के वादे को पूरा करते हुए मंदिर निर्मान के लिए जमीन भी दे दी तैज अमद ने गीता का अबदेश का पाठ दौराते तो ज्यादा तर उन लोगों ने हिंदू कमुनिटी के लोगों की बसाया था उस समय कुछ लोग आया थे पापा के पास वो लोग आके बोले कि सर हमें जमीन आपको मंदिर को डोनेट करना पड़ेगा तो ठीक है हम लोग इस बारे में यह करेंगे फिर पिता जी तो रहे नही लेकिन उन्हें उससे पहले मुझे बताया था कि बेटा वो फ़लाँ प्लॉट है उसको डोनेट कर देना अगर हो तो ऐसा अगर वो लोग आये मांगे तो और अमर्दी भहिया भी थे वहीं पर अमर्दी भहिया को भी यह चीज मालूम है तो फिर कुछ दिन पहले लगबग जो आई तो आप खाला अगर थे थो सकतित खाले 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 तो और हनुमान मंदिर के लिए जो स्कूरा कैया है अब अब इसे लोग जो जब के नाम पर एक दुस्रे को बाठते हैं वह उसक्या संदेश देंगी सर्दी की एक दू परसेंट ऐसे लोग है नाइटी खाते हैं असी मजाग सब वही चलता रहता है एक दो परसाइंटी है ऐसे लोग है मिलके रही है भाई खुश रही है गीता सार है जो कल तुम्हारा जो आज तुम्हारा है वह कल किसी और का था परसू किसी और का हो जाएगा तुम नंगे आया थे और वैसे ही तुमको मरना है वैसे ही जाना है तुम्हारे पास कुछ नहीं रहने वाला है तो फिर रोना दोना कहें पुन्हीं करो भाई अच्छे करम करो और क्याश्ट